हाय गाइस, मैं हूं सुरभि और मेरे चैनल पे आप सभी का स्वागत है। तो कैसे हैं आप सब? आई होप सो आप सब अच्छे ही होंगे। और आज का मेरा video है विदाउट कॉस्ट doormat हम वाटरप्रूफ अपने घर में कैसे बना सकते हैं, वो भी अपने घर के ही सामान से। तो चलिए जल्दी से अपना video स्टार्ट कर लेते हैं। बट उससे पहले मेरे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए जल्दी से हम अपना video स्टार्ट कर लेते हैं। ये जो प्लास्टिक का मैंने यूज़ किया है, ये हम जब बेडशीट ख़रीदते हैं, ये बेडशीट के साथ जो कवर कवर आती है, तो ये वाले प्लास्टिक का मैंने यूज़ किया है इसमें। और ये pillow cover मेरा पुराना रखा हुआ था, एक ही है, तो मैंने इसका ही इसलिए यूज़ किया है। पुराना था लेकिन हाँ फटा नहीं था। हाँ, कॉटन का फैब्रिक है। अगर आपके घर में कोई भी आप कोई भी यूज़ करते हैं तो आप उसका बना सकते हैं। बहुत ही जल्दी हमारा ये doormat तैयार हो जाएगा, क्योंकि हमें इसको ज़्यादा सिलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये देखिए इस तरह से मेरे पास जो प्लास्टिक थी थोड़ी बड़ी थी और मेरा जो pillow cover है थोड़ा छोटा है, इसके लिए मैं इसको पहले कटिंग करूँगी। और क्या होता है, pillow cover का काफ़ी अच्छा है, मतलब अच्छा लगता है कि हम कहीं भी इसको रख सकते हैं। तो ये देखिए पहले मैं इसकी नाप के फिर मैं इसकी कटिंग करूँगी। अगर आपके पास ऐसी पॉलीथीन ना हो तो आपके पास कोई भी हो आप उसका बना सकते हैं, बहुत ही जल्दी बन जाएगा। हाँ, कोई भी फैब्रिक का यूज़ कर सकते हैं अपने घर में आप यूज़ करते हैं जो pillow cover. क्या होता है कि pillow cover फटते तो है नहीं है, बट हाँ हम थोड़े से वैसे हो जाते तो हम यूज़ नहीं करते हैं। कभी-कभी एक एक होता है तो हम यूज़ नहीं करते हैं, एक फट गया तो एक रखा हुआ है। तो इस तरह से आप अगर doormat बना सकते हैं, आपके लिए बहुत ही यूज़फुल है। तो ये देखिए इस तरह से मैंने इसकी कटिंग कर ली है। कटिंग करने के बाद मैं इसको, मैं जो क्या था ये पहले ही पहले का रखा हुआ था ना, मैं बेडशीट का यूज़ कर लिया, लेकिन पॉलीथीन मैंने रख दी थी तो क्या पता किसी काम की हो जाए, तो इसलिए आज हम इसका ही मैंने इसलिए बन सोचे क्यों ना आज मैं इसका ही बनाऊँ। तो ये देखिए इस तरह से मैं इसके अंदर डाल लिया है। pillow cover में देखिए इस तरह साइज भी है, आपको ज़्यादा सिलने की भी ज़रूरत नहीं है और देखने में भी ये pillow cover फटा नहीं है, तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं एक अच्छे से doormat बनाने के लिए। तो ये देखिए और क्या था, प्लास्टिक थोड़ी काफ़ी समय की रखी हुई थी, थोड़ी सी मुड़ गई थी, तो उसको एक सा करने के लिए मैंने इसमें जो यूज़ किया है प्रेस का। तो हम इसको प्रेस करेंगे जिससे कि हीट के कारण प्लास्टिक थोड़ी सी मेल्ट होगी, एकदम शेप आ जाएगी। और जो मैंने कपड़ा जो है मेरा कॉटन का भी था तो वो भी एक सा हो जाएगा, जिससे कि मैं सिलाई करूँ तो वो एक सी सिलाई आए। जैसे कि हम कोई कॉटन का कपड़ा यूज़ करते हैं, उसे सिलने के लिए एक बार हम अगर प्रेस करके सिलें उसको तो वो काफ़ी जल्दी हमारी सिलाई हो जाती है और देखने में भी काफ़ी अच्छा लगता है। तो ये देखिए, आयरन करने के बाद अब एक सा हो गया है। अब मैं इसको सिल लूँगी। आप चाहें तो मशीन से भी सिल सकते हैं, लेकिन मैंने भी हाथ से ही दिखाया है आपके लिए। और ऐसा नहीं है कि हाथ से भी आप अच्छे से इसको अच्छे से सिलेंगे, ज़्यादा समय नहीं लगता है। अगर मशीन से सिर्फ दो मिनट में आपका सिल जाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा इसको doormat को बनने के लिए सिर्फ पंद्रह मिनट में doormat हमारा तैयार हो जाएगा, वो भी वाटर प्रूफ। तो ये देखिए, मैं चारों तरफ स्टिचिंग करूँगी थोड़ी छोटी छोटी, जिससे कि देखने में भी अच्छा लगे। तो ये देखिए, इस तरह से चारों तरफ कोने में, और मैंने उसी कलर का धागे का यूज़ किया है जिससे कि पता ना चले, क्योंकि वो जॉइंट और पॉलीथीन जो हमने यूज़ की है वो आपस में जॉइंट हो जाएगी। तो ये देखिए, इस तरह से हमने चारों तरफ सिलाई कर ली है। तो अब मैं आपको दिखा देती हूँ कि ये doormat कैसा लगेगा, और आप इस doormat का कहीं भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि बाथरूम में हुआ, किचन में ज़्यादा पानी फैल जाता है, तो आप वाटर कूलर के नीचे रख सकते हैं, जिससे कि पानी का यूज़ करते हैं थोड़ा सा पानी फैल जाता है। या फिर अपने रूम में, रूम के बाहर आप यूज़ कर सकते हैं, या फिर घर में छोटे बच्चे होते हैं ना, बहुत पानी फैलाते हैं, तो आप इसका भी इस तरह से यूज़ कर सकते हैं। तो ये काफ़ी हम सबके घर में यूज़फुल doormat का बहुत ही अच्छा रोल है, कह सकते हैं कि सबके घर में हम यूज़ करते ही हैं doormat का, बाज़ार से कितने कॉस्टली ख़रीदते हैं। I hope so आपको ये मेरा video अच्छा लगे। तो video अच्छा लगे तो video को लाइक और शेयर करना ना भूलें। शेयर ज़रूर करें, क्या पता किसी काम की हो। से गुड बाय, फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट video में।